Hey guys welcome back to another video of Apex Marvel Gaming. So आप लोगों को अब तक epic पे जो ये epic एक गेम आई है उसके बारे में पता लग ही गया होगा और उम्मीद करता हूँ कि कई लोगों ने क्लेम कर ली होगी। जिनको नहीं पता उनको मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि epic games पर GTA 5 premium edition premium online edition जो है वो फ्री है ट्वेंटी फ़र्स्ट तक, तो आप जाइए और अपनी जो है कॉपी वो क्लेम कर लें। ट्वेंटी फ़र्स्ट तक है, आज सेवनटीन हुई है, तो आपके पास है ठीक ठाक दिन है। उससे पहले सिर्फ आपको ये करना है कि epic games पे जाना है और अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट करना है। सो, ये वीडियो मैं इसलिए नहीं बना रहा कि भाई आपको ये ऑफ़र बता सकूं, मैंने इसके पहले एक वीडियो ऑलरेडी बना दी है जहां पे मैंने इस ऑफ़र के बारे में बात की है। मैं ये आज उनके लिए बना रहा हूँ जिनको गेम डाउनलोड करने में दिक्कत आ रही है, क्योंकि जो उनकी सी ड्राइव है जहाँ पर इसकी डिफ़ॉल्ट लोकेशन है वो सेट है, आ, उनको नहीं पता कि क्या करें या कैसे, क्योंकि आ, एक दो एरर आते हैं जब आप स्टोरेज चेंज करते हो, वो फिर भी सी ड्राइव में ही डाउनलोड होने लग जाती है। सो नॉर्मली क्या करता है बंदा कि जैसे ये गेम है, मैं इसे इंस्टॉल करने लगा रहा हूँ, then uh, मुझे यहाँ पे ये इसकी लोकेशन दिखाता है कि भाई uh, ये मैंने इसकी लोकेशन सेट करके रखी है और ये मुझे हर बार जो है ये चेंज करनी पड़ेगी अगर मैं ये इसे डाउनलोड करूँगा। सो, मैं चाहता हूँ कि जो इसकी लोकेशन है कोई और लगे, या मैंने ये सेलेक्ट कर दी तो यहाँ पे ये कई बार सेलेक्ट हो जाती है, कई बार नहीं होती। इसका मेन रीज़न क्या है कि इसकी जो डिफ़ॉल्ट वॉल्ट कैश मेमोरी है वो सेटिंग्स में जाकर चेंज करनी पड़ती है। सो, आपको पहले सेटिंग्स में जाना होगा, एडिट वॉल्ट लोकेशन में जाना होगा और इसे बताना होगा कि आपकी जो डिफ़ॉल्ट लोकेशन आप रखना चाहते हो किसी भी गेम को डाउनलोड करने के लिए वो कौन सी रखना चाहते हो। ऐसे में जैसे आ, मैंने ये ऑलरेडी जो है अपनी जो सेकंड हार्ड ड्राइव है मैंने वो रखी हुई है। आ, मेरी प्राइमरी है वो एसएसडी है, मेरे पास दो हार्ड ड्राइव्स हैं। मैंने मैंने एक हार्ड ड्राइव सिर्फ अपनी गेम्स की लोकेशन, स्टीम की या इसकी लोकेशन वो सेम रखी है। सो, मैंने ऑलरेडी ये पहले से मैं कर चुका हूँ। आपको क्या करना है कि किसी को पता नहीं है कि ये जो वॉल्ट कैश लोकेशन है ये क्या चीज़ है। ये यहाँ पे आपकी जो गेम है उसका पहले जो डेटा होगा वो डाउनलोड होगा पार्ट्स में, then वो इंस्टॉल होने के बाद ऐसे कुछ फोल्डर में वो बन जाएगा, ठीक है। आ, ये आप इसका जो है टेम्परेरी फोल्डर भी इसे समझ सकते हो, ठीक है। ये आपको जाके चेंज करनी होगी। जैसे यहाँ पे मैंने ब्राउज़ कर लिया और इसे सेलेक्ट कर लिया, बस इतना करना है आपको। कोई भी अदर लोकेशन लगानी है यहाँ से बस जाके इसे अप्लाई कर देना है। बाद में अगर आप कोई भी गेम इंस्टॉल करने जाओगे तो इसकी जो लोकेशन होगी, आ, एक बार मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ से गया epic games, then select कर लिया, देन इंस्टॉल करने लगा दी, तो इसकी जो वर्ल्ड कैश वाली लोकेशन होगी उसी में इंस्टॉल होगी, ठीक है। अभी मैंने इंस्टॉल पॉज कर दी और इसे कैंसिल इंस्टॉल कर दिया। अभी मैं अगर इसे इंस्टॉल करूँगा तो आप देख सकते हो कि ये जो है लोकेशन यहाँ से चेंज हो जाएगी। सो, इसके बाद आपको मतलब बार-बार जो है लोकेशन चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ ये करना है कि जिस फोल्डर में आप गेम इंस्टॉल कर रहे हो उसी फोल्डर में आप वॉल्ट कैश की जो लोकेशन है, कैश मेमोरी की लोकेशन है, उसे वहाँ पे रख दो। दैट्स इट. इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। आप जितनी भी गेम्स डाउनलोड करोगे वो सेम उसी फोल्डर में होगी। अदरवाइज़ अगर आप नहीं करते ऐसा तो आपको बार-बार हर गेम के लिए लोकेशन चेंज करनी पड़ेगी। कई बार वो काम कर जाती है बार-बार लोकेशन चेंज करना और कई बार नहीं करती। सो, ऐसे आपको सिर्फ एक बार लोकेशन चेंज करनी पड़ेगी और वो ही आपकी परमानेंट जो है डिफ़ॉल्ट ड्राइव रहेगी आपकी सारी epic games के लिए। क्योंकि यहाँ पर अभी आप ये मत सोचना कि GTA 5 ही फ्री है, इसके बाद और भी गेम्स इस पे फ्री आने वाली है। सो फ्यूचर का अगर आप सोच के चले तो आप अभी से इसकी लोकेशन चेंज करते अपनी कोई और हार्ड ड्राइव लगा दे जहाँ पे आपने स्टोरेज ज़्यादा रखी है। I hope आपको ये वीडियो थोड़ा बहुत हेल्प करेगी और अगर हाँ देन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और अगर आपके कोई और क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर कमेंट करना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।